रेफरल से अर्न करने का, रेफरल कमीशन जो अर्न करने का, उसका तो आपने सुना ही होगा। और हम लोगों ने शायद सबसे ज़्यादा यूज़ किया था उसको गूगल पे में। वो फिफ्टी वन रुपीज़ का एक रेफरल कमीशन मिलता है, दोनों पार्टीज़ को मिलता है। तो इसके बाद हम लोग जब और भी रेफरल करते थे दूसरे बहुत सारे एप्लीकेशंस में, तो सब में कुछ ना कुछ तो पैसे मिलता है। लेकिन मैं जिस एप्लीकेशन के बारे में बात करूंगा और वो जितना अमाउंट दे रहा है वो मतलब अनबिलीवेबल है। मैंने आज तक तो इतना रेफरल कभी अर्न नहीं किया। मैंने अर्न किया था 500 तक मैंने अर्न किया है एक दूसरे एप्लीकेशन से रेफ, रेफ़र करके किसी को। लेकिन इस एप्लीकेशन में जब मैंने सबसे पहला रेफ़र किया और जो मेरे मतलब रेफर रेफरल से अर्न हुआ वो सुन के आप चौंक जाओगे, पता नहीं आपको पता है या नहीं। मुझे मतलब पर्सनली मैं अगर बताऊँ तो मैंने अर्न किया टेन थाउजेंड रुपीज़ एक रेफ़र करने से। पहले तो मुझे लगा कि ये फेक तो नहीं है कि रेफ़र मुझसे ऐसे दे दिया, कॉइन्स वॉइन्स होगा कुछ, मतलब टेन थाउजेंड कोई ऐसे कैसे दे देगा। तो उसके बाद जब मैंने यूट्यूब में सर्च किया तो देखा कि नहीं, ये तो ओरिजिनल है, ये लोग सेंड करते हैं टेन थाउजेंड रुपीज़। और मैंने थोड़ा देर वेट किया, दो दिन बाद मैंने देखा वो मेरे बैंक में भी ट्रांसफ़र हो गया। तो ये मतलब <laughs> ये जो ये अमाउंट है मतलब फ्री का मिल गया मुझे, बिल्कुल एक कंप्लीट रेफरल है। और इसको अगर मैं डॉलर में अगर ट्रांसफ़र करूँ, कन्वर्ट करूँ, तो मान लीजिए आप वन फिफ्टी डॉलर के आसपास, वन फोर्टी डॉलर के आसपास तो हो गई। इतना कमीशन तो मतलब एफिलिएट मार्केटिंग जो लोग क्लिक बैंक से करते हैं उनको भी एक रेफरल से नहीं मिलता जो ये ऐप दे रहा है। मैंने तो देखा है कि मैंने जो यूट्यूब के वीडियोस में देखा कि लोग अगर दस रेफरल कर दे तो तीन उसको मिल गया, मैंने जिसका वीडियो देखा था। और साथ में मैंने भी जो किया है, आ, मतलब मैंने क्या किया, मेरे सिस्टर के अकाउंट से और एक किया, मतलब किसी दूसरे को शेयर किया, उसको भी पहले ट्रांजेक्शन में पहला जो रेफर किया उसने, उसको भी मिल गया टेन थाउजेंड रुपीज़। और मैंने मेरे सिस्टर को किया था पहली बार जब मुझे मिला था टेन थाउजेंड रुपीज़। तो मुझे मतलब दो रेफ़र करने से ही मुझे अभी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का अर्निंग हो चुका है। तो ऐसे तो मैं इस चैनल में सारा चीज़ शेयर करता हूँ, जो भी चीज़ें मैं एक्सपीरियंस करता हूँ। तो अभी मैं बता दूँ ये इसको कैसे कर सकते हो आप। मैंने सबसे पहले तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, इस लिंक से अगर डाउनलोड करोगे आप लोग तो मतलब ये तो मेरा ही रेफरल लिंक है, लेकिन इससे अगर डाउनलोड करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले तो अकाउंट बनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप तुरंत डाउनलोड करके किसी को शेयर कर दोगे तो आपको नहीं मिलेगा वो पैसा। तो पहले क्या करना पड़ता है, हमें अकाउंट Create करना पड़ता है। अकाउंट Create करने के बाद वेरिफिकेशन करना पड़ता है के वाई सी का, उसमें शायद आधार नंबर देना पड़ता है, आधार कार्ड का जो नंबर है। उसके बाद क्या होता है, आपको एक इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है टू थाउजेंड रुपीज़ का Mutual Fund में, स्टॉक मार्केट में नहीं, Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। और उसके बाद क्या होता है कि आपका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है आपके अकाउंट का। तब आप अगर रेफ़र करोगे तो आपके अकाउंट को कंप्लीट माना जाएगा, नहीं तो हो सकता है आपको वो रेफरिंग रेफरल जो कमीशन है वो ना मिले, क्योंकि उसमें गाइडलाइन में भी यही चीज़ लिखा हुआ है। तो मैंने जो किया था, मैंने तो ऐसे Mutual Fund बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ, मेरा भी बहुत मतलब उसमें इन्वेस्टमेंट है। आप लोगों के साथ पता नहीं शेयर किया या नहीं मैंने वो चीज़, तो मेरा तो इन्वेस्टमेंट है पहले से उसमें। तो मैंने ऐसे ही ऐसे ही चेक किया था कि सही में मेरे रेफरल में कुछ बना है या नहीं, ऐसे ही एक दिन चेक कर रहा था, तब देखा कि एक स्क्रैच कार्ड आया, तब मैंने उसको जैसे ही स्क्रैच किया तब मुझे वो पैसा मिल गया।
तो अभी तो मुझे पता चल गया, अभी मैं और भी लोगों के साथ शेयर करूँगा। मैंने वैसे फ्रेंड के साथ शेयर किया है, तो वो लोग जब इन्वेस्ट कर देंगे अभी टू थाउजेंड रुपीज़, तो उनको उनका जो स्क्रैच कार्ड है वो देखूँगा मैं मिलता है या नहीं। और सारा चीज़ शेयर तो करता हूँ मैं इस चैनल में, शेयर ज़रूर करूँगा मैं वो भी, वो चीज़ भी, क्योंकि ये चैनल मुझे ऐसे मेरा जो फ्रेंड्स है, फैमिली मेम्बर्स है, उनको किसी को नहीं पता, तो मैं सारा चीज़ शेयर कर देता हूँ इस चैनल पे। तो इसमें मैं बता दूँ, Mutual Fund अगर आप लोग सोच रहे हो कि Mutual Fund ऐसे कोई स्कीम भी ऐसा नहीं है कि <laughs> फ्रॉड है कुछ ऐसा है। इसमें एक ऑर्गेनाइजेशन है, एन एस डी एल है या फिर पता नहीं जो भी है, मुझे उतना डिटेल में नहीं पता। मेनली है ये है asset management company A M C. A M C से ये सारा चीज़ ऑर्गेनाइज्ड होता है। ए एम सी मतलब एक कंपनी होता है जहाँ पे वो लोग दूसरे स्टॉक्स में या फिर दूसरे गवर्नमेंट के फंड्स में पैसा रखते हैं और उससे क्या करते हैं, हमारे पैसे को ग्रो करते हैं। वो तो लंबा चैप्टर है, वैसे मैंने उसमें पढ़ाई किया है इसके लिए मुझे पता है उसके रिलेटेड। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो उसके बारे में मैं बता दूंगा कभी। तो उसमें क्या होता है, Mutual Fund में आपका पैसा मतलब डूबने का चांसेस कम रहता है, क्योंकि वो कोई एक फंड मैनेजर उसको अरेंज कर रहा है, मतलब उसको ग्रो कर रहा है उसको। तो अभी तो अगर मान लीजिए आप किसी भी फंड में लगा सकते हो, और एक दिन अगर लगाओगे आप लोग टू थाउजेंड रुपीज़ मान लीजिए आप लगाया, तो दो दिन बाद वो आपके पोर्टल में दिखाई देगा और उसके बाद आप उसको तुरंत निकाल भी सकते हो आपके बैंक अकाउंट में। और जो चार्जेस करता करता है, पहले तो मेरा जो चार्जेस था वो तो नहीं करता था, और ज़्यादातर Mutual Fund में नहीं करता, लेकिन अगर मैंने देखा है अगर चार्जेस कटा भी है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट है, जो एक्सपेन क्या कहते हैं, जो ये है इसको क्या कहते हैं, मुझे एग्जिट लोड है, तो वो तो बहुत ही माइन्यूट सा है, वो मतलब पैसे में आता है शायद। तो ऐसा है कुछ, पहले तो नहीं करता था। और कुछ फंड ऐसे भी है जिसमें एग्जिट लोड नहीं लगता अभी भी। तो ऐसा है कुछ सिस्टम, हो सकता आपको कुछ करना ही नहीं है, आपको पैसा डालना है टू थाउजेंड रुपीज़, फिर से निकाल लो आपका पैसा, आपका अकाउंट पूरा कंप्लीट हो गया, आप शेयर करते हो लोगों को और उनको भी बोल दो। मैंने तो अपने फ्रेंड्स को ये भी बोला है कि आ, मैं तुम्हें पैसा दे दूंगा टू थाउजेंड रुपीज़, तुम अपना अकाउंट में डालो, मुझे स्क्रैच स्क्रैच कार्ड मिल जाएगा, मैं देखूंगा स्क्रैच कार्ड में सही में मुझे मिल रहा है या नहीं कुछ, <laughs> उसके बाद तुम्हारा उससे पैसा ले लूँगा मैं टू थाउजेंड रुपीज़। तो ऐसे किया है मैंने। चीज़ बहुत अच्छा है, आप लोग भी ट्राई करके देखिए। और मुझे जहाँ तक पता है इसके रिलेटेड बहुत लोगों को नहीं पता है और बहुत सारे यूट्यूबर इसके रिलेटेड कर भी रहे हैं, मतलब बहुत सारे यूट्यूबर्स का वीडियो भी आपने देखा होगा कि Groww App से स्पॉन्सर्ड है ये वो सब, तो ये लोग कर भी रहे हैं। और मेरा जो ये है क्या कहते हैं, इसमें से अगर डाउनलोड करोगे आप तो सारा जो चीज़ें हैं, मतलब जो भी अर्निंग हुआ है सारा चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करूँगा। और हो सके तो सही में अगर आप लोग डाउनलोड करके कुछ करें और मुझे मिल गया तो मैं तो सही में कुछ ना कुछ अच्छा सा चीज़ प्लान करने का सोच रहा हूँ। तो देखते क्या होता है। आ, हो सकता है आप लोग अगर ऐसा लगेगा कि हाँ मैं लिंक अपना शेयर कर रहा हूँ तो डिसलाइक लगा <laughs> डिसलाइक दबा दोगे, हाँ होता है ये चीज़, पता है मुझे, लेकिन जो भी हो आ, किसी से डाउनलोड करना और इस लिंक से डाउनलोड करना बात वही है। तो मैंने भी किसी और से डाउनलोड किया था, पता नहीं कि, किसको मिला होगा पैसा, ऐसे यूट्यूब में किसी का वीडियोस देख के किया था। वैसे चीज़ बहुत अच्छा है, Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहिए ही। मैंने आज से नहीं, आज से दो तीन साल, ढाई साल पहले ही शुरू कर दिया था Mutual Fund में इन्वेस्ट, जब मैं थर्ड ईयर में था कॉलेज में। तो ये था इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर देना और ऐसे वीडियो देखने के लिए आगे भी बने रहना इस चैनल के साथ। Thank you for watching and stay connected.